Hi guys, my name is Chandra Shekhar Barola और मेरा नंबर है nine eight double nine one two three double zero eight और हम पढ़ रहे थे Information System Audit और Information System Audit में इंफॉर्मेशन रिस्क सिस्टम रिस्क और कंट्रोल्स के बारे में पढ़ने लगे थे। अगला टॉपिक जो हमारी स्टडी में वो mitigating IS risk through IS risk management, यानी कि इंफॉर्मेशन सिस्टम रिस्क को हम मिटिगेट कर रहे हैं और कैसे मिटिगेट कर रहे हैं, इंफॉर्मेशन रिस्क मैनेजमेंट के थ्रू। यानी वो प्रोसेस जो है हमारी स्टडी बोलती है वो है, उसको हम कहते हैं इंफॉर्मेशन रिस्क मैनेजमेंट, जिससे हम रिस्क को मिटिगेट करते हैं। अब रिस्क को हम मिटिगेट कर रहे हैं, रिस्क को रिड्यूस नहीं कर रहे हैं, जीरो नहीं कर रहे हैं। हर रिस्क की तरह IS risk जो है जीरो रिड्यूस नहीं किया जा सकता है, एब्सोल्युटली जीरो रिस्क नहीं किया जा सकता है, यानी रिस्क एक्सटिंग्विश नहीं किया जा सकता है, रिस्क रिड्यूस किया जा सकता है। तो जो हम स्ट्रेटेजी अडॉप्ट करेंगे वो मिटिगेटिंग रिस्क करेंगे, रिस्क को एक लेवल तक लेकर आएंगे, उसको कम करेंगे। और वो लेवल कौन सा होगा, एक्सेप्टेबल लेवल होगा। यानी कि पानी का निशान, जैसे फॉर एग्जांपल यमुना के खतरे का निशान, जैसे हम बोलते हैं ये कि जो खतरे के निशान को पार कर गई यमुना, तो यानी कि दिल्ली में आप खतरे का निशान बना हुआ है। अगर आप ब्रिज वगैरह में जाएंगे, वहाँ पर यमुना के पुल पर जाएंगे तो वहाँ पर मार्किंग्स बनी हुई हैं और यमुना एक लेवल से ऊपर पहुंच जाती है तो वो खतरे का निशान होता है, और उससे नीचे रहती है तो कोई दिक्कत की बात नहीं, वो एक्सेप्टेबल लेवल है। तो यानी कि वो एक्सेप्टेबल लेवल ऑफ रिस्क है और वहाँ तक हम रिस्क को मिटिगेट करेंगे, उस लेवल तक रहना चाहिए। और इसके लिए हम क्या करेंगे, रिस्क की पूरी प्रोफाइल देखेंगे, यानी मैनेजमेंट देखेगा। मैनेजमेंट का ये काम होता है, मैनेजमेंट का ये काम होता है कि वो रिस्क की प्रोफाइल देखेगा और देखेगा कितना कंट्रोल करना है रिस्क को, कितने कंट्रोल्स लगाने हैं। तो आप क्या करोगे, एक रेजिडुअल रिस्क बनाओगे और एक एक्सेप्टेबल रिस्क बनाओगे। ये हमने पहले पढ़ लिया था। एक्सेप्टेबल रिस्क वो रिस्क होता है जहाँ तक हम रिस्क ले जाते हैं। रेजिडुअल रिस्क ये होता है जिसे मैनेजमेंट कहता है या तो कंट्रोल नहीं करना है या उसके कंट्रोल के बाहर होता है। पॉलिटिकल रिस्क जैसे हैं उसके कंट्रोल के बाहर होते हैं, कोई दंगा हो गया, कोई फसाद हो गया, कोई पॉलिटिकल क्लाइमेट चेंज हो गया, तो वो कंपनी के कंट्रोल के बाहर होता है। तो बेसिकली रिस्क प्रोफाइल को कंट्रोल करने के लिए एक्सेप्टेबल रिस्क और रेजिडुअल रिस्क दोनों फाइंड आउट करने पड़ते हैं और एक्सेप्टेबल रिस्क के लेवल पर रिस्क को लाने के लिए हमें कंट्रोल्स लगाने पड़ते हैं। तो सिस्टमिक एक सिस्टमेटिक रिस्क असेसमेंट प्रोसेस हमें अडॉप्ट करनी पड़ेगी। और सिस्टमेटिक रिस्क असेसमेंट प्रोसेस में हम क्या करते हैं, सबसे पहले आइडेंटिफाई करते हैं, फिर क्वालिफाई और क्वांटिफाई करते हैं उन IS resources को जो क्रिटिकल हैं इफेक्टिव रिस्क मैनेजमेंट के लिए। मतलब इफेक्टिव रिस्क मैनेजमेंट के लिए हमें सबसे पहले आई क्रिटिकल IS resources को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, क्वालिफाई करना पड़ेगा, क्वांटिफाई करना पड़ेगा। तो सबसे पहली चीज़ जो हम करेंगे वो देखेंगे कौन से रिसोर्सेज क्रिटिकल हैं, ये रिसोर्सेज, ये ये पर्टिकुलर रिसोर्सेज क्रिटिकल हैं, कौन सा डेटा क्रिटिकल है, ये ये पर्टिकुलर डेटा क्रिटिकल है। जैसे बैंक है उसमें सेंट्रलाइज डेटाबेस जहाँ पर सारे अकाउंट होल्डर्स के अकाउंट रखे गए हैं वो बहुत क्रिटिकल है, तो हमने आइडेंटिफाई कर दिया ये जी क्रिटिकल है। और ये वो उसका जो डेटाबेस सर्वर होगा वो हमने आइडेंटिफाई कर दिया ये क्रिटिकल है। वहाँ पर जो लाइंस आ रही होंगी जा रही होंगी वो हमने आइडेंटिफाई कर दिया ये क्रिटिकल है। वहाँ पर जो एप्लीकेशन सर्वर लगा होगा वो हमने आइडेंटिफाई कर दिया ये क्रिटिकल है। अब ये क्रिटिकल आइडेंटिफाई करने के बाद ही हम रिस्क मैनेजमेंट करेंगे, क्योंकि क्रिटिकल चीज़ को ही रिस्क मैनेज करेंगे। अगर कोई ऐसा सिस्टम है जो नॉन क्रिटिकल है और जिसको हम समझते हैं अगर चला भी जाए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इसमें रिस्क, अगर मान लिया कंपनी का एक लैपटॉप है, दो लैपटॉप में अगर मान लिया सपोज कोई सॉफ्टवेयर है वो क्रिटिकल हो सकता है, उसको हमें कंट्रोल करना पड़ेगा, एंटीवायरस वगैरह लगाना पड़ेगा। लेकिन एक आप कंपनी, एक बहुत बड़ी कंपनी है, उसमें लैपटॉप जो है, अगर वो उसमें कोई लैपटॉप जल गया है या लैपटॉप में कुछ हो गई, लैपटॉप चोरी हो गया तो फिर बात अलग है, लैपटॉप चोरी हो गया तो इसका मतलब उसमें उसका डेटा चोरी हो सकता है। तो कई कंपनियों में ये होता है if your laptop is lost your job is lost. लेकिन कई कंपनी में क्या होता है कि अगर लैपटॉप में टूट फूट आ गई, आग लग गई, कहीं पर कुछ हो गया, फायर हो रही है और आग लग गई या कुछ हो गया, छोटे मोटे सिस्टम से, तो वो क्रिटिकल नहीं होते। उसके बारे में मैनेजमेंट कहता है ठीक है कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। या कोई डम टर्मिनल पड़ा हुआ है कंपनी में, कुछ डम टर्मिनल पड़े हुए हैं पर्टिकुलर पर्पज़ के लिए कि उस टर्मिनल के ही थ्रू एक्सेस हो सकता है कोई, और वो टर्मिनल डम टर्मिनल है और मालूम पड़ा वो डम टर्मिनल में हम कुछ सेव वगैरह नहीं करते हैं, अगर कुछ सेव करेंगे तो वो एक पर्टिकुलर ड्राइव में सेव होगा, तो वो डम टर्मिनल चला भी गया तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, तो वो रेजिडुअल रिस्क में आ जाता है। रेजिडुअल रिस्क में मैनेजमेंट ने सोच रखा है कि ये चला गया कोई बात नहीं, लेकिन मैनेजमेंट ने कुछ चीज़ों को क्रिटिकल रिसोर्स के रूप में क्वालिफाई करेगी मैनेजमेंट, और वहाँ पर क्या है, वहाँ से हमें एक इफेक्टिव रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रेटजी तैयार होगी। तो रिस्क मैनेजमेंट आज की डेट में इंक्रीजिंगली एक्सेप्ट किया जा रहा है ऑर्गेनाइजेशन में, strategic risk management increasingly accept किया जा रहा है। क्यों किया जा रहा है? इसलिए किया जा रहा है कि वो डेटा इंपॉर्टेंट हो गया है, वो डेटा के पीछे सॉफ्टवेयर इंपॉर्टेंट हो गए हैं, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हो, सिस्टम सॉफ्टवेयर इंपॉर्टेंट हो गए, उसके पीछे हार्डवेयर इंपॉर्टेंट हो गया या कंप्यूटिंग इक्विपमेंट्स इंपॉर्टेंट हो गए, और उसके पीछे IS facility important हो गई। तो ये IS का एनवायरनमेंट डेटा के इंपॉर्टेंस होने की वजह से रिस्क मैनेजमेंट इंपॉर्टेंट हो गया। और रिस्क मैनेज, आप ये सोचो डेटा सारी चीज़ को कंट्रोल करने लगा और कल की डेट में डेटा और कंट्रोल करने लगेगा। तो सिंपल सी बात ये ये डेटा काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया और इसके लिए Information System Audit पैदा कर दिया गया, एक स्पेसिफिक टाइप का जंतु, एक नया टाइप का ऑडिटर जिसे Information System Audit कहते हैं, वो पैदा कर दिया गया। तो बेसिकली हम ये कह सकते हैं रिस्क मैनेजमेंट इंक्रीजिंगली एक्सेप्ट किया जा रहा है और रिस्क मैनेजमेंट हाँ ऑर्गेनाइजेशन को करना पड़ेगा। रिस्क मैनेजमेंट ऑर्गेनाइजेशन को डेडिकेटेड डिपार्टमेंट्स क्रिएट करने पड़ेंगे जो, या प्रोसेसेस क्रिएट करनी पड़ेंगी जो रिस्क को मैनेज करें डे बाई डे, जैसे जैसे टाइम बीतता जाएगा, क्योंकि रिस्क मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट हो गया, अनसर्टेनिटी बहुत इंपॉर्टेंट हो गई है, डेटा इंक्रीजिंगली स्मॉल स्पेस में आता चले जाएगा, ह्यूज डेटा स्मॉल स्पेस पर आता चले जाएगा। और आज की डेट में ऑलरेडी, अ, कोशिश की जा रही है कि क्लाउड वगैरह ब-, हो गया है, क्लाउड कंप्यूटिंग स्टार्ट हो गई, ताकि कंप्यूटिंग सारी क्लाउड में हो, एक पर्टिकुलर जगह स्पेशलाइजेशन हो, ताकि डेटा वहाँ पर से, अ, डेटा को कोई प्रॉब्लम ना आए। ये, ये सारी फैसिलिटीज़ जो है मार्केट में अवेलेबल कराई जा रही हैं, क्योंकि डेटा बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। तो जब रिस्क मैनेजमेंट करेंगे तो क्या है, रिस्क मैनेजमेंट की जो प्रोसेस है उसमें क्या है कि सबसे पहले हम रिस्क को सिस्टमेटिकली एड्रेस करेंगे कि ये ये रिस्क है, एक पर्टिकुलर प्रोसेस किससे रिस्क को एड्रेस करेंगे, उन्हें फाइंड आउट करेंगे, वेरियस प्रोसेसेस और एक्टिविटीज़ फाइंड आउट करेंगे और ये देखेंगे कि किस तरीके से हर एक्टिविटी ऑर्गेनाइजेशन के बिजनेस को अचीव, बिजनेस के ऑब्जेक्टिव को मीट आउट करती है। तो यानी कि उस एक्टिविटी के रिस्क को फिर हम एड्रेस करेंगे ताकि वो पर्टिकुलर एक्टिविटीज़ हैं क्रिटिकलिटी के अनुसार उसे डिटरमाइन करके हम उनको उस, उसमें रिस्क देखेंगे क्या रिस्क है, जिसमें ज़्यादा रिस्क है हाँ, उससे क्या है कि अगर वो उसको प्रॉब्लम आ गई तो बिजनेस ऑब्जेक्टिव में प्रॉब्लम आ जाएगी, तो उसको हम सिक्योर करके चलेंगे, क्योंकि ये जो प्रोसेस और ये जो एक्टिविटीज़ हैं यही बिज़नेस के गोल्स को मीट आउट करने में हमारी हेल्प कर रही हैं, सस्टेन्ड वे में बिज़नेस के ऑब्जेक्टिव्स को मीट आउट करने में हमारी हेल्प कर रही हैं। तो बेसिकली रिस्क मैनेजमेंट प्रोसेस क्या करेगा, इनके रिस्क को सिस्टमेटिकली एड्रेस करेगा और फिर उसके बाद उनको प्रायोरिटाइज करेगा और उसके बाद फिर उन पर कंट्रोल्स लगाएगा। अब रिस्क मैनेजमेंट भी दो टाइप के होते हैं। रिस्क मैनेजमेंट में एक I S R M होता है, Information System Risk मैनेजमेंट होता है, और दूसरा बी आर एम पी होता है, बिजनेस रिस्क मैनेजमेंट प्रोसेस। यानी कि एक प्रोसेस तो जो होती है बिजनेस के रिस्क की मैनेजमेंट प्रोसेस है, यानी कि टोटल बिजनेस के रिस्क की देखते हैं क्या देखते हैं। अगर मान लिया सपोज कि, किसी टाइम पर आपके बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन थे, वहाँ पर आईटी का उतना उतना ज़्यादा आईटी यूज़ नहीं होता था, वहाँ पर बिजनेस रिस्क मैनेजमेंट प्रोसेस होती थी जो कि बिज़नेस के रिस्क को फाइंड आउट करती थी। बिजनेस के रिस्क में आज की डेट में आईएस रिस्क इंक्लूड हो गया है, यानी कि बिजनेस रिस्क टोटल बिजनेस का रिस्क है और उसमें एक रिस्क आईएस रिस्क है, क्योंकि आईएस रिस्क जो है उसमें डेटा की वैल्यू बहुत ज़्यादा हो गई और डेटा की वैल्यू बहुत ज़्यादा होती जा रही है, तो जब हम बिजनेस रिस्क मैनेजमेंट प्रोसेस करेंगे तो उसमें IS risk management process करेंगे। तो कई ऑर्गेनाइजेशन में केवल information system risk management processes होंगी, I S R M होगा, इंफॉर्मेशन सिस्टम रिस्क मैनेजमेंट होगा, और कई ऑर्गेनाइजेशन में क्या होगा, बिजनेस रिस्क मैनेजमेंट प्रोसेसेस का पार्ट होगा। वो जो, जो छोटे ऑर्गेनाइजेशन है उसमें इंफॉर्मेशन सिस्टम रिस्क मैनेजमेंट हम कर लेंगे, और बहुत छोटे जो ऑर्गेनाइजेशन है उसमें हम केवल बिजनेस रिस्क मैनेजमेंट करते हैं। तो डिपेंड करता है। और कई ऑर्गेनाइजेशन में दोनों चीज़ होती है, लेकिन जिसमें दोनों चीज़ें होती हैं, बिजनेस रिस्क मैनेजमेंट होता है और इंफॉर्मेशन रिस्क मैनेजमेंट होता है और इसके रिगार्डिंग प्रोसेसेस होती हैं, तो बिजनेस रिस्क मैनेजमेंट ऊपर होता है, इंफॉर्मेशन रिस्क मैनेजमेंट नीचे होता है। तो जब हम सबसे पहले बिजनेस रिस्क को मैनेज करते हैं और बिजनेस रिस्क में एक रिस्क मान लेते हैं इंफॉर्मेशन रिस्क, और ये मानते हैं कि जो हमारा इंफॉर्मेशन है वो एक एसेट है। जैसे फेसबुक जैसी कंपनी है वो टोटल बिजनेस रिस्क देखती है और साथ में IS risk भी देखती है, लेकिन उसको पता है कि उसके डेटा की वैल्यू बहुत ज़्यादा है, जो वहाँ पर डेटा है उसके डेटा सेंटर्स में है वो उसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा है। तो इंफॉर्मेशन सिस्टम रिस्क 90% हो जाएगा बिजनेस, 95% हो जाएगा बिजनेस रिस्क मैनेजमेंट प्रोसेस का। बाकी 5% 10% और रिस्क होंगे, लेकिन information system risk management major part form करेगा। तो डिपेंड करता है किस ऑर्गेनाइजेशन में IS risk कितना है, बिजनेस रिस्क कितना है, लेकिन ओवरऑल जो है हम ये कह सकते हैं बिजनेस रिस्क मैनेजमेंट प्रोसेस होता है, उसके अंदर information system risk management process होगा। तो अब IS risk management हमने स्टार्ट किया, तो उसमें क्या है कि मेनली आज की डेट में की कंसिडरेशन होगा वो सारे मेजर बिजनेस इनिशिएटिव्स का, क्योंकि मेजर बिजनेसेस और अच्छे बिजनेसेस ऑटोमेटेड होंगे, जितना ऑटोमेशन होगा उतने एफिशिएंट होंगे, मैसिव ऑटोमेशन होगा। अगर एक अच्छा ऑर्गेनाइजेशन होगा ऑटोमेशन होगा ही होगा। तो वो वहाँ पर IS risk management की कंसिडरेशन है। एक क्रिटिकल एस्पेक्ट जो है वो ये है कि हमारा ऑनगोइंग रिस्क मैनेजमेंट हो, ऑनगोइंग मॉनिटरिंग हो, ऑनगोइंग रिव्यू हो। तो कहने का मतलब ये कि रिस्क मैनेजमेंट की मॉनिटरिंग और रिव्यू करना बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब एक रेगुलर रिव्यू करना और मॉनिटरिंग करना बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों है? क्योंकि पाँच साल में एक पूरी जनरेशन चेंज हो जाती है। मालूम पड़ा आज कोई किसी कोई पर्टिकुलर चीज़ रिस्की है, कल की डेट में वो रिस्की नहीं रहती है, कल की डेट में उसका रिस्क का लेवल बहुत कम हो जाता है। हाँ, और उल्टा भी होता है, आज की डेट में कोई रिस्क फ्री है, कल की डेट में बहुत ज़्यादा रिस्की हो जाती है। तो आपको रिस्क मैनेजमेंट की मॉनिटरिंग और रिव्यू कंटिन्यूसली करें करनी पड़ेगी। एक ऑनगोइंग प्रोसेस है रिस्क मैनेजमेंट। अगर आपने पीरियोडिक रिस्क मैनेजमेंट नहीं किया तो प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि टेक्नोलॉजी चेंज हो रही है, क्योंकि इंफॉर्मेशन सिस्टम चेंज हो रहे हैं, क्योंकि टेक्नोलॉजिकल स्टैंडर्ड्स चेंज हो रहे हैं, क्योंकि नए हार्डवेयर आ रहे हैं, क्योंकि नए सॉफ्टवेयर आ रहे हैं। और गॉर्डन मूड्स की मूड्स लॉ हर दो साल में अट्ठारह महीने में कंप्यूटिंग पावर डबल कर रही है, तो डबल करते ही आपके सिस्टम्स चेंज हो जा रहे हैं और पाँच साल में तो पूरी जनरेशन चेंज हो जाती है। तो हमें एक की मेथोडोलॉजी, अप्रोप्रिएट मेथोडोलॉजी सेलेक्ट करनी पड़ेगी। तो अप्रोप्रिएट मेथोडोलॉजी का सिलेक्शन एक की फैक्टर होगा और ये ऑर्गेनाइजेशन टू ऑर्गेनाइजेशन वेरी करेगा। यानी किस तरीके से हम रिस्क मैनेजमेंट करेंगे, उसकी रिस्क मैनेजमेंट मेथोडोलॉजीज़ हैं, मेथोडोलॉजीज़ में से कौन सा किस ऑर्गेनाइजेशन के लिए स्पेसिफिक है, किसके लिए सही है, ये हम देखेंगे। और ये हम देखेंगे कि हर ऑर्गेनाइजेशन टू ऑर्गेनाइजेशन रिस्क को मैनेज करने का मेथडोलॉजी अलग है। Even nature of organisation change हो जाता है, साइज़ ऑफ ऑर्गेनाइजेशन चेंज हो जाता है, तो वहाँ पर रिस्क की रिस्क का असेसमेंट करने की मेथडोलॉजी चेंज हो जाती है। तो जिस तरीके से हम जनरल बिजनेस रिस्क मैनेजमेंट, ये जो बिजनेस रिस्क मैनेजमेंट है उसको डील करते हैं, उसी तरीके से आईएस रिस्क मैनेजमेंट को डील करेंगे। जिस तरीके से हम आईएस ऑडिटर और internal control auditor, internal normal auditor जो होता है, दोनों के रूल्स में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है। हाँ, एक्सपर्टीज़ में डिफरेंस होता है, दोनों की टेक्निकल एक्सपर्टीज़ में डिफरेंस हो सकता है, लेकिन लेकिन दोनों क्या काम करेंगे वो एक ही है। एक पर्टिकुलर एसेट पैदा हो गया है, इंफॉर्मेशन एसेट हो गया, डेटा इंपॉर्टेंट हो गया है, उसको कंट्रोल करने के लिए एक स्पेसिफिक ऑडिटर निकाल दिया गया है, आई Information System Audit. तो कहने का मतलब ये है, उसी तरीके से जो रिस्क है, आईएस रिस्क को भी हम उसी तरीके से डील करेंगे जिस तरीके से बिजनेस रिस्क मैनेजमेंट को करेंगे। हाँ, टेक्निकल एस्पेक्ट्स उसके चेंज हो जाएंगे तो अब, लेकिन ब्रॉड गाइडलाइंस वही चाहिए रहेंगी। जिस तरीके से हम बिजनेस रिस्क मैनेजमेंट में इवेंट्स और कॉन्सिक्वेंसेस देखते हैं और फिर उसके बाद ये देखते हैं कि इवेंट्स और कॉन्सिक्वेंसेस से बेनिफिट भी हो सकता है, थ्रेट्स भी हो सकता है, ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव, बिजनेस ऑब्जेक्टिव्स के लिए थ्रेटफुल हो सकते हैं, अपॉर्चुनिटी भी हो सकती है। तो वैसे ही यहाँ पर भी होगा, दोनों चीज़ें होंगी। तो एक effective information resource risk management programme अगर आप बना रहे हैं तो आपको की इंफॉर्मेशन रिसोर्सेज आइडेंटिफाई करने पड़ेंगे। पहले स्टेप में आपको ये देखना पड़ेगा ये की इंफॉर्मेशन रिसोर्सेज हैं, ये क्रिटिकल रिसोर्सेज हैं, कोई डेटाबेस इंपॉर्टेंट है या कोई दूसरी चीज़ इंपॉर्टेंट है, उसको आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। उसके बाद हमारी स्टडी कहती है कि जो प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है इंफॉर्मेशन प्रोटेक्शन की वो टॉप मैनेजमेंट की है, और टॉप मैनेजमेंट से हम सपोर्ट और कमिटमेंट ले लेंगे। एक बार टॉप मैनेजमेंट से सपोर्ट और कमिटमेंट ले लिया तो उसके बाद रूल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स कर दी जाएंगी एग्जीक्यूटिव मैनेजमेंट की, और एग्जीक्यूटिव मैनेजमेंट को रिस्पॉन्सिबल बना दिया जाएगा फंक्शनल एरियाज़ के लिए। एग्जीक्यूटिव मैनेजमेंट को क्यों बना दिया जाएगा फंक्शनल एरिया के लिए? टॉप मैनेजमेंट तो ठीक है, स्ट्रेटेजिक व्यूज़ उसने दे दिए, उससे हमने कमिटमेंट ले लिया, लेकिन ऐसा है कि एग्जीक्यूटिव मैनेजमेंट इसलिए बनाया जाएगा क्योंकि बिजनेस मैनेजर जो है वो आईएस रिस्क मैनेजमेंट के डिज़ाइन और इम्प्लीमेंटेशन को वेट करेंगे, क्योंकि रिस्क इंफॉर्मेशन सिस्टम आईटी मैनेजमेंट को उतने रिस्क के बारे में पता नहीं होता है जितना बिजनेस मैनेजर को पता होता है। बिजनेस मैनेजर अपनी प्रोसेसेस के बारे में जानते हैं, वो रोज़मर्रा उस प्रोसेस से डील कर रहे होते हैं, तो बिजनेस मैनेजर को उसके रिस्क के बारे में पता होता है। तो उनको डिज़ाइन और इम्प्लीमेंटेशन आपको लाना पड़ेगा, क्योंकि बिजनेस मैनेजर क्या होगा, बहुत से बिजनेस मैनेजर, दूसरा रीज़न भी है, हमारी स्टडी बड़े अच्छी तरीके से आपको समझाएगी। होता क्या है, बिजनेस रिस्क मैनेजर, अगर मान लीजिए सपोज कोई बिजनेस का एक पर्टिकुलर पोर्शन है, वहाँ पर अगर कुछ आ, आ, कोई प्रॉब्लम हुई तो उसको आप इन्वॉल्व करोगे तो आप कहोगे मैं उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी दोगे, नहीं तो कल की डेट में वो पल्ला झाड़ देगा। और कई बार तो वो कोशिश करेगा कि ये आईटी से रिलेटेड जितनी चीज़ें फेल हो जाएँ उतना बेटर है, क्योंकि आईटी उसका जॉब खा रही है बेसिकली। तो वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने की कोशिश नहीं करेगा, वो भागेगा, दौड़ेगा, इधर उधर करेगा। जब आपने उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी कि भाई ये डिज़ाइन तुम्हारी ही अनुसार बना रहे हैं, तुम क्या चाहते हो तुम बताओ, तो उसी के अनुसार फिर आपके डिज़ाइनिंग स्टार्ट हो जाएगी, इम्प्लीमेंटेशन स्टार्ट हो जाएगा। वो वो बेटर, मतलब जो आपके बिजनेस मैनेजर होते हैं वो इम्पैक्ट बताएंगे, अनडिज़ायरेबल इवेंट का वो इम्पैक्ट बताएंगे। भाई बिजनेस मैनेजमेंट से पूछा जाएगा कि आप ये बताइए कि कोई अनडिज़ायरेबल इवेंट कौन-कौन से हो सकते हैं और उसका क्या इम्पैक्ट हो सकता है, और हम ये डिज़ाइन कर रहे हैं, उसके बाद आप डिज़ाइन भी हमें बताइए, हाँ वरना हम ये डिज़ाइन कर रहे हैं तो आप बताइए ये सही है कि नहीं सही है, इसके अलावा कुछ और अपॉर्चुनिटी है, को, कोई और कोई और थ्रेट्स तो नहीं है जो बच गए हैं। आप एग्जॉस्टिवली उसको काम धंधे में लगा देंगे आप, मतलब कहने का मतलब ये है बिजनेस मैनेजर को धंधे में लगा देंगे, काम धंधे में, कि तू बता भाई, तो वो बताना स्टार्ट करेगा। अल्टीमेटली वो रिस्पॉन्सिबिलिटी एज्यूम करता जाएगा, चार पाँच बार वो कहेगा कि ये नहीं होता वो नहीं होता, फिर फाइनली वो डिसाइड करेगा कि हाँ ये लेवल ऑफ सिस्टम सही है, और फिर वो उसको एक सेटिस्फैक्शन सा होगा कि ये सिस्टम मेरे लेवल का बन गया है, इसमें जो रिस्क, इसी तरीके से रिस्क मैनेजमेंट के साथ होता है। रिस्क मैनेजमेंट क्या करता है कि एक पर्टिकुलर जो रिस्क मैनेजमेंट का डिज़ाइन करते हैं तो उसमें हम बिजनेस मैनेजर को इन्वॉल्व करते हैं, फिर बिजनेस मैनेजर बताता है हमें कि इसका डिज़ाइन ऐसा होना चाहिए, इसको इम्प्लीमेंट ऐसे करना चाहिए। जैसे सेल्स और मार्केटिंग डिपार्टमेंट है तो वो उसको पता है कि उसके हेड को ये पता है कि राइट्स क्या होनी चाहिए, सेल्स और मार्केटिंग डेटा किसको मिलना चाहिए, रिलेटेड रिसोर्सेज किसको मिलनी चाहिए। अगर आईएस डिपार्टमेंट ये सारी चीज़ें अपने आप डिसाइड कर लेगा तो कल की डेट में ऑपरेशनल पार्ट जो है, ऑपरेशनल सेल्स और मार्केटिंग जो भी है, जो ऑपरेशंस कर रहे हैं, वो कहेंगे कि यार हाँ ये तो गलत है, यार ये तो प्रैक्टिकली नहीं है, इनको तो पता ही नहीं है। तो उनसे पूछा जाएगा, बिजनेस मैनेजर से पूछा जाएगा, और बिजनेस मैनेजर वेल सूटेड, कई एरिया में उनको नॉलेज भी होती है, तो कई एरिया में उनको नॉलेज भी होती है, वो वेल सूटेड होते हैं और फिर वो आपको बताते हैं। तो बेसिकली रोल्स और रिस्पॉन्सिबिलिटी आप डिसाइड करोगे तो एग्जीक्यूटिव मैनेजमेंट की रूल्स और रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करोगे, और हर फंक्शनल एरिया में उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स कर दोगे। आईटी को तो आप कस्टोडियन के रूप में कर दोगे, ओनरशिप उसकी करोगे, ओनर जिसकी ओनरशिप है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बाकी तो कस्टोडियन है।
बाकी तो जैसे आपने डायरेक्शन दिया उसके अनुसार उसको एज अ कस्टोडियन वो एक्ट करेगा, IT department as a custodian act करेगा। वो कहेगा मैं तो आपकी प्रोसेसेस अच्छी बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं तो सिंपली कस्टोडियन हूँ, जो बिजनेस ओनर है वो तो कोई और है। तो इसके बाद हमारी स्टडी ये कहती है कि आईएस रिस्क मैनेजमेंट ऑनगोइंग और कंटिन्यूस प्रोसेस होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए, ऑनगोइंग प्रोसेस होनी चाहिए, कंटिन्यूस प्रोसेस होनी चाहिए और ऑर्गेनाइजेशन की स्ट्रेटजी का पार्ट होना चाहिए, उसकी इंप्लीमेंटेशन की स्ट्रेटजी का पार्ट होनी चाहिए, यानी टोटल ऑर्गेनाइजेशन की स्ट्रेटजी का पार्ट होनी चाहिए। उसके बाद हमारी स्टडी कहती है कि आईएस रिस्क मैनेजमेंट ऑर्गेनाइजेशन की स्ट्रेटजी को कंट्रीब्यूट करती है और वैल्यू देती है ऑर्गेनाइजेशन को और उसके स्टेक होल्डर्स को, क्योंकि वो ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव्स को सपोर्ट करती है। कहने का मतलब ये है कि जब आप क्या इसको सरल भाषा में बोला जाए तो ये बोला जाए कि अगर मान लिया सपोज एक ऑर्गेनाइजेशन है, ऑर्गेनाइजेशन रिस्क मैनेजमेंट डिसाइड कर रहा है, तो रिस्क मैनेजमेंट डिसाइड करते वक्त वो ऑर्गेनाइजेशन की प्रोसेसेस को भी क्रिस्टलाइज कर रहा है। एक ऑर्गेनाइजेशन में अगर आप रिस्क मैनेजमेंट प्रोसेसेस चला रहे हो और ये सारी प्रोसेसेस चला रहे हो तो उसमें रूल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी आप डिफाइन करनी पड़ेगी, या already rules and responsibility defined होगी, उनको उनके रिस्क के बारे में आपको अवेयर करना पड़ेगा। लास्ट लेवल तक ऑर्गेनाइजेशनल लेवल को आपको क्रिस्टलाइज करना पड़ेगा, वो तभी आप रिस्क मैनेजमेंट कर सकते हो। रिस्क मैनेजमेंट के लिए आपको पर्टिकुलर डिपार्टमेंट के रिस्क देखने पड़ेंगे, पर्टिकुलर लेवल के में बंदा क्या कर सकता है, हर लेवल पर रिस्क को एनालाइज करना पड़ेगा और उसी के तरीके से रिस्क को डिज़ाइन करना पड़ेगा। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आप रिस्क मैनेजमेंट प्रोसेस करोगे तो आप कंपनी को बाकी चीज़ों को भी स्ट्रीमलाइन करते चले जाओ रहोगे, उसके ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर को बना रहे होगे, सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटी को आप प्रॉपरली माइन्यूटली देख रहे होगे और वहाँ पर रिस्क असेसमेंट कर रहे होगे, आप जॉब इवेल्युएशन कर रहे होगे, माइन्यूट लेवल से लेवल तक जाकर जॉब इवेल्युएशन कर रहे होगे। तो basically information system risk management organisation की स्ट्रेटेजी भी में कंट्रीब्यूट करेगा, उसकी वैल्यू में कंट्रीब्यूट करेगा और ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव्स को सपोर्ट करेगा। तो उसमें क्या है कि एक फ्रेमवर्क देगा आईएस रिस्क असेसमेंट का। मतलब बेसिकली जो आईएस रिस्क असेसमेंट में सबसे पहले क्या होता है, एक फ्रेमवर्क बनाते हैं हम आईएस रिस्क असेसमेंट का। तो ऑब्वियसली आईएस रिस्क असेसमेंट का एक फ्रेमवर्क देगा और जब वो इंफॉर्मेशन सिस्टम रिस्क असेसमेंट का फ्रेमवर्क देगा तो हाँ, इंफॉर्मेशन सिस्टम जो है पूरे ऑर्गेनाइजेशन में आजकल यूज़ होता है। तो क्या होगा, पूरे ऑर्गेनाइजेशन के रिस्क का एक आइडिया हो जाएगा। उसके बाद प्लानिंग डिसीजंस बेटर हो जाएंगे, हमारे स्ट्रेटेजिक अलाइनमेंट बेटर हो जाएगी बिजनेस और आईटी के बीच में, क्योंकि बिजनेस आईटी को बताएगा ये मेरा रिस्क है, एक दूसरे कम्युनिकेट करेंगे तो वो रिस्क एक दू बैक एंड फोर्थ एक दूसरे को पता चलेगा, उसमें डिसीजन मेकिंग होगी, प्लानिंग और डायरेक्शन होगा।
और ये सारी चीज़ें स्ट्रक्चर्ड मैनर में होंगी, तो इससे आपस में कम्युनिकेट करने से बहुत सी चीज़ें स्ट्रीमलाइन होंगी, आपको एक स्ट्रीमलाइंड ऑर्गेनाइजेशन मिलेगा। स्ट्रक्चर्ड ऑर्गेनाइजेशन बनने बनाने में रिस्क मैनेजमेंट का हेल्प है, रिस्क मैनेजमेंट का बाई प्रोडक्ट है। आप चाहें ना चाहें, आप रिस्क मैनेजमेंट कर रहे हो तो आप पूरे ऑर्गेनाइजेशन के स्ट्रक्चर को देख रहे हो कि Information System Audit बैठा दिया तो वो पूरे ऑर्गेनाइजेशन के स्ट्रक्चर को देख रहा है, जॉब इवैल्यूएशन कर रहा है, सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटी देख रहा है, हर ऑर्गेनाइज हर लेवल पर रिस्क देख रहा है। तो उसके लिए उसको डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे, उसको ऑर्गेनाइजेशन का मैट्रिक्स चाहिए होगा। तो आप ऑर्गेनाइजेशन को किस को क्रिस्टलाइज कर रहे हो स्ट्रक्चर्ड मैनर में, प्लान्ड मैनर में, उसकी उसको प्लान कर प्लानिंग करने में हेल्प कर रहे हो, और तभी आप रिस्क मैनेजमेंट करने में सफल हो गए। तो उस रिस्क मैनेजमेंट प्रोसेस के बाई प्रोडक्ट्स जो हैं वो ऑर्गेनाइजेशन के लिए काफ़ी हेल्पफुल होते हैं। इसके बाद क्या है कि जब आप रिस्क मैनेज कर रहे होगे तो आपका ऑर्गेनाइजेशन के आईएस रिसोर्स को एफिशिएंटली यूटिलाइज करने की बात करोगे, क्योंकि आप प्रायोरिटाइज करोगे रिसोर्स को और पता चलेगा कौन सा रिसोर्स वैल्यूएबल है कौन सा नहीं है। ये चीज़ें आप प्रायोरिटाइज कर रहे हो तो आपको ये पता चलेगा किस उसमें क्या कॉस्ट लगेगी और कि क्या कॉस्ट है, कि उसके एक्सपोजर की आप वैल्यू निकालोगे तो उसके लिए आपको एसेट की वैल्यूएशन निकालनी पड़ेगी। तो जब ये सारी चीज़ें निकालोगे तो रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट वगैरह भी निकालना स्टार्ट करोगे कि तो उससे क्या होगा कि एक पर्सपेक्टिव ऑर्गेनाइजेशन में एफिशिएंट आईएस रिसोर्स के एफिशिएंट यूटिलाइजेशन के लिए बनेगा। उसके बाद क्या है, वेस्टफुल अनप्रोडक्टिव चीज़ों को का को का रिसोर्सेज को वेस्ट करना या अनप्रोडक्टिव प्रोसेस के लिए आप कम करोगे। क्यों करोगे? क्योंकि आप जब रिस्क का मैट्रिक्स बना रहे हो तो आपको ये पता चल जाएगा ये इम्पोर्टेंट एसेट है, रिस्क प्रायोरिटी में हायर एसेट है। तो आप उस आप ये ये भी फाइंड आउट करोगे कुछ एसेट्स हैं जो बेकार एसेट्स पड़े, जो एसेट्स की कोई वैल्यू नहीं है, जो एसेट ऑर्गेनाइजेशन नहीं होनी चाहिए, जो का वेस्टफुल अनप्रोडक्टिव है। रिस्क मैनेजमेंट ऑटोमेटिकली आपको ये बताते ये बताते चले जाएगा। उसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है आईएस रिसोर्स की सिक्योरिटी। वो रिस्क मैनेजमेंट का अपना काम है, वो risk management information IS resource की सिक्योरिटी के बारे में बताएगा और उसको इंश्योर करेगा। ऑपरेशनल एफिशिएंसी ऑप्टिमाइज़ करेगा, क्योंकि सारी चीज़ आपने कॉन्स्टेंटली रिव्यू की है। आईएस इंफॉर्मेशन सिस्टम को आप एक्टिवेट कर रहे हो, इंफॉर्मेशन सिस्टम इसलिए एक्टिवेट कर रहे हो कि एफिशिएंसी होगी, और उस इंफॉर्मेशन सिस्टम को फाइन ट्यून कर रहे हो और रिस्क मैनेजमेंट कर रहे हो। तो ये सारी चीज़ों पर एक बार फिर देख रहे हो आप, एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव से इन सारी चीज़ों को देख रहे होगे तो वो वो चीज़ें और फाइन ट्यून हो जाएंगी, तो वो ऑपरेशनल एफिशिएंसी को ऑप्टिमाइज़ करेगी। क्योंकि आप कोई पर्टिकुलर एसेट रखा हुआ है और आपने देखा ये एसेट तो रखने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि जितने ज़्यादा एसेट होंगे उतना ज़्यादा रिस्क होगा।
जितने ज़्यादा एक्स्ट्रा एसेट्स आपके ऑर्गेनाइजेशन पर पड़ेंगे उतना रिस्क होगा। कई एसेट पड़े होंगे ऐसे ही, तो आप कहोगे यार ये एसेट की ज़रूरत ही क्या है, ये तो अन, अन, ये एसेट, तो ये चार एसेट पड़े हैं, इसमें दो ही एसेट इन चार की जगह काम कर सकते हैं, तो आप कहोगे कि दो को हटाओ क्योंकि इसमें आग लगने का रिस्क है। तो वो प्रस, आप क्या करोगे, एसेट की को ऑप्टिमाइज़ करोगे, क्योंकि जितने ज़्यादा एसेट हैं उतना ज़्यादा रिस्क है। तो आप कहोगे कि ये एसेट की ज़रूरत क्या है, तो वहाँ पर ऑपरेशनल एफिशिएंसी आपकी ऑप्टिमाइज़ हो जाएगी। दूसरी बात, आप फ्यूचर के बारे में देखोगे, प्लान्स के बारे में देखोगे। जब रिस्क असेसमेंट करोगे तो प्लान बनाने बहुत ज़रूरी होंगे। प्लान आप मंगाओगे ऑर्गेनाइजेशन के short range long range plan मंगाओगे। प्लान नहीं होंगे तो आप कह दोगे भैया प्लान ही नहीं है। आप Information System Audit के रूप में जाकर वहाँ पर लिख कर आ जाओगे कि यहाँ तो कोई प्लान ही नहीं है, यहाँ तो फ्यूचर के बारे में इन्होंने कोई साइंटिफिक वे में एक्सट्रोपोलेशन ही नहीं किया है, फ्यूचर के बारे में इनको पता ही नहीं है। तो वहाँ पर फ्यूचर ओरिएंटेड लर्निंग को सपोर्ट करता है। तो इससे ही प्रोसेस इंप्रूवमेंट होती है। रिस्क मैनेजमेंट जो है प्रोसेस इंप्रूवमेंट करने में हेल्प करता है। तो जब आप हमारी स्टडी में पढ़ रहे होगे तो आप सोचोगे यार ये क्या कह रही है हमारी स्टडी, कह रही है कि ठीक है आ, क्या कहते हैं, सिक्योरिटी बढ़ाता है रिस्क मैनेजमेंट, ये तो समझ में आता है। लेकिन हमारी स्टडी कह रही है कि भाई ऑपरेशनल एफिशिएंसी बढ़ाता है, कैसे बढ़ा देगा ऑपरेशनल एफिशिएंसी? हमारी स्टडी कर रही है, कह रही है फ्रेमवर्क क्रिएट करता है IS risk assessment का, बिल्कुल ठीक बात है, फ्रेमवर्क करता है। लेकिन वो कह रही है कि हमारी आ, क्या कहते हैं सारे ऑर्गेनाइजेशन के IS resources को एफिशिएंट यूटिलाइजेशन कराने में हेल्प करता है, और क्या कहते हैं फ्यूचर के बारे में, फ्यूचर प्लान्स को बेटर बनाता है। तो ये ये क्यों कह रही है हमारी स्टडी? ये बड़े बड़े टिपिकल लैंग्वेज में ये हमारी स्टडी ये चीज़ कहती है। तो रिस्क असेसमेंट ये सारी चीज़ें करता है, इनडायरेक्ट वे में करता है। रिस्क असेसमेंट आप करोगे तो सबसे पहले सारे एसेट की लिस्ट होनी चाहिए, यानी कि आपको एसेट इन्वेंट्री में कंट्रोल दे देगा। आप फिर उसको पता होना चाहिए एसेट कहाँ पर लगा है, उसको ये पता होना चाहिए एग्जैक्ट लोकेशन, भाई ये कहीं जहाँ एक ऐसी जगह तो नहीं एसेट रखा हुआ है, आप जाओगे आप देखोगे एसेट यहाँ कैसे रखा है, यहाँ तो बिल्कुल पावर टर्मिनल है, यहाँ से पावर आती है, ये ये पावर के टर्मिनल्स के पास लगा हुआ है, तो आप कहोगे ये एसेट यहाँ पर कैसे रखा हुआ है। और फिर उसके बाद क्या है कि आप ये देखोगे ज़्यादा एसेट होंगे तो ज़्यादा रिस्क होगा। उसके बाद आप एसेट को ऑप्टिमम एसेट, जो एसेट यूज़ का नहीं होगा उसे आप कहोगे कि इसको हटा दिया जाए, इसको सेल ऑफ कर दिया जाए, स्क्रैप कर दिया जाए, और रिसोर्स यूटिलाइजेशन नहीं हो रहा होगा तो आप उस पर भी क्वेश्चन उठाओगे, क्योंकि जितने ज़्यादा एसेट्स होंगे, ज़रूरत से ज़्यादा एसेट्स होंगे, ऑप्टिमम लेवल तक ज़रूरत है। कई बार एसेट बैकअप के लिए चाहिए होते हैं, आपको एक एडिशनल सर्वर चाहिए होगा बैकअप के लिए, लेकिन वहाँ पर जो भी एक्स्ट्रा एसेट होंगे, आप कहोगे ये एक्स्ट्रा एसेट रखने की क्यों ज़रूरत है, क्योंकि आप रिस्क को प्रायोरिटाइज करोगे तो रिसोर्सेज के अगेंस्ट प्रायोरिटाइज करोगे, तो रिसोर्सेज की लिस्टिंग ऑटोमेटिकली बन जाएगी। फ्यूचर प्लान्स देखोगे, फ्यूचर प्लान्स क्या हैं, ऑनगोइंग आप देखोगे रिस्क असेसमेंट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ऑनगोइंग रिस्क असेसमेंट होगा तो क्या होगा, सबसे पहले आप एसेट की लिस्ट मंगाओगे। रिस्क असेसमेंट करने से पहले आप एसेट की लिस्ट मंगाओगे, एसेट की लिस्ट ही नहीं है ऑर्गेनाइजेशन के पास तो कंट्रोल ही नहीं है, सेफगार्ड्स ही नहीं है, सेफगार्ड्स ही नहीं है तो इंटरनल कंट्रोल सही तरीके से नहीं हो रहा है। तो आप कहोगे कि भैया सबसे पहले तो एसेट की लिस्ट चाहिए, और जब एसेट की लिस्ट आएगी तो आपको पता चल जाएगा कि ऑर्गेनाइजेशन में कंट्रोल सही तरीके हैं। एक एक एडिशनल चीज़ एम्फसाइज करेगी, यानी इंटरनल कंट्रोल को भी हेल्प करेगी, I S controls को भी हेल्प करेगी, एफिशिएंसी भी बढ़ाएगी, उसके बाद फ्यूचर के प्लान्स को भी स्ट्रीमलाइन करेगी, और क्या कहते हैं ऑर्गेनाइजेशन में स्ट्रक्चर को भी स्ट्रीमलाइन करेगी, सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटी को भी हेल्प करेगी, जॉब इवैल्यूएशन भी करेगी, क्योंकि वो एक आदमी एक पर्टिकुलर जॉब कर रहा है, वो एक डेटाबेस के साथ एक डीबीए डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर है, तो डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर के पास डेटाबेस की सिक्योरिटी का होना बहुत ज़रूरी है। तो आप देखोगे डेटाबेस सिक्योर कर सकता है कि नहीं कर सकता है, इसके अंदर क्वालिफिकेशन है कि नहीं है उतनी कि जो करंट थ्रेट्स आ रहे हैं उससे कर सकता है कि नहीं कर सकता। और डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर कौन है, आप यहाँ से स्टार्ट करोगे और वो रोल्स देखोगे उसका टोटल कौन कौन डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर डेटा एडमिनिस्ट्रेटर है कि नहीं है, आप ऑर्गेनाइजेशन में देखोगे, फिर उसे सोच सोचोगे। तो ये सारी चीज़ें क्या करेंगी, उस डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर की क्वालिफिकेशन भी आप देखोगे तो वो आपको पता चल जाएगा ये क्वालिफाइड है नॉन क्वालिफाइड है बंदा इसको हैंडल करने के लिए। तो यानी कि आप ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन की स्ट्रीमलाइनिंग करोगे और रिस्क असेसमेंट करने के लिए ओवरऑल डेटा चाहिए आपको, वो डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है। और वो डेटा बनाने का मतलब यह है कि वो ओरिजिनल डेटा से इस डेटा को डिराइव करोगे, यानी ऑर्गेनाइजेशन का डेटा सही होना चाहिए तभी ये डेटा राइटफुली डिराइव कर सकते हो। तो राइट रिस्क असेसमेंट के लिए राइट डेटा होना चाहिए। तो बहुत सारी चीज़ें आपस में जुड़ी हुई हैं और यही चीज़ हमारी ऑर्गेनाइ वो स्टडी कहती है, और स्टडी बड़े नीरस तरीके से हमारी कहती है, वो आपको समझाती चली जाती है। वो कहती है कि एफिशिएंट यूटिलाइजेशन हो, होता है रिस्क असेसमेंट से। तो आप कहते हो रिस्क असेसमेंट में रिस्क ही तो असेस करना है, इससे एफिशिएंट यूटिलाइजेशन कहाँ से होता है। लेकिन इनडायरेक्ट वे में ये सारी चीज़ें होती हैं, क्योंकि रिस्क असेसमेंट जो है बाद की चीज़ है, मतलब पहले तो ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर होना बहुत ज़रूरी है। अगर ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर नहीं है तो आप कहोगे तो ये तो रिस्क ही रिस्क है, यहाँ तो कंट्रोल्स ही नहीं है, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर ही ठीक नहीं है, ये सारी चीज़ें हैं। और अच्छा, अगर रिस्क असेसमेंट करोगे तो ऑर्गेनाइजेशन का रूल होता है what gets measured gets done, यानी कि जो चीज़ पता चलती चली जाती है वो ठीक होती जाती है, वो स्ट्रीमलाइन होती चली जाती है, तो स्ट्रीमलाइन होती चली जाएगी। थैंक्स।